प्यारे बच्चों, आज हम तीन टाइप के क्वेश्चन की बात करने वाले हैं, अतः धैर्य के साथ अंत तक बने रहिएगा। पहला टाइप के क्वेश्चन में कुछ इस तरह का क्वेश्चन मिलेगा परिमेयकरण से जुड़ा हुआ, जो कहता है कि वन बटा पांच रूट थ्री का मान क्या होगा परिमेयकरण करने पे। इसका तरीका है दोस्त, ऊपर वाला में नीचे वाला से गुना होगा, नीचे वाला से गुना होगा, वो भी चिन्ह बदलकर, याद रखिएगा बदलकर, है ना। क्या करोगे, गुना करोगे। ऊपर में हमेशा नीचे वाला से चिन्ह बदल के गुना करना है, यानी यानी आप क्या करोगे, ये प्लस है तो माइनस, यानी कि पांच माइनस रूट थ्री से एक में गुना करोगे। ऊपर वाला जो भी रहे, एक दो तीन चार पांच कुछ भी रहे, उसमें गुना कर दोगे। तो एक में गुना करोगे पांच माइनस रूट थ्री से, तो पांच माइनस रूट थ्री ही रह जाएगा। एक में किसी भी संख्या से गुना करने पर उसका मान बदलता नहीं है, अतः पांच माइनस रूट थ्री ही रह जाएगा। नीचे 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 हमेशा दोस्त वर्गों का अंतर होता है, वर्गों का अंतर होगा, ये बात याद रखना। तो देखो पांच का वर्ग भैया पच्चीस होगा और रूट तीन का वर्ग करोगे तो रूट हट जाएगा, यानी तीन होगा। इसका अंतर निकालोगे तो कितना आएगा, तो कहोगे बाईस। तो नीचे क्या हो जाएगा, ये दोनों के वर्गों का अंतर बाईस, यही आपका प्रश्न का आंसर होगा। पांच माइनस रूट थ्री बटा बाईस, यानी कि पहला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। अगर दिक्कत लगा हो तो इस क्वेश्चन में भी हम समझने का प्रयास करते हैं। ये क्वेश्चन दोस्त कहता है वन बटा टू प्लस रूट थ्री का परिमेयकरण करने पे क्या मान आएगा। गौर करिएगा, ऊपर में होगा नीचे वाला से गुना चिन्ह बदल के, तो दो प्लस रूट थ्री को चिन्ह बदलोगे तो होगा दो माइनस रूट थ्री, यानी दो माइनस रूट थ्री ऊपर लिख दोगे, एक में गुना करोगे तो वही रह जाएगा ना। और नीचे वर्गों का अंतर, दो का वर्ग चार, रूट तीन का वर्ग तीन, यानी चार में से तीन गया एक, नीचे क्या होगा एक। आप ही बताओ नीचे में एक आता है तो क्या कभी लिखते हो, नहीं लिखते हैं, यानी सिर्फ इसको कहेंगे दो माइनस रूट थ्री, यानी कि बी ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। और हम आपका स्वागत करते हैं। यहां पे कहता है दोस्त वन बटा दो प्लस रूट थ्री का मान भैया बता दो। क्या करना है, ऊपर में नीचे वाला से गुना चिन्ह बदल के, चिन्ह बदलोगे माइनस, यानी कि दो माइनस रूट थ्री हो जाएगा। और नीचे क्या होगा, वर्गों का अंतर, दो का वर्ग चार, रूट तीन का वर्ग तीन, कितना आएगा एक, एक नीचे लिखते हो क्या, नहीं लिखते हो, यानी दो माइनस रूट थ्री बटा एक, यानी कि पहला बी ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। चलिए तो कदम बढ़ाते हैं टाइप टू की ओर, जिसके अंतर्गत सीखेंगे कि कौन संख्या परिपूर्ण वर्ग है, यानी परिपूर्ण वर्ग हम पहचानना, किसका वर्गमूल परिमेय आएगा, किसका वर्गमूल अपरिमेय आएगा, कौन परिपूर्ण वर्ग संख्या है कौन नहीं है। इसलिए ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, देखते के साथ आपको बता दोगे कि पाँच सौ छिहत्तर का वर्गमूल एक परिमेय होगा। क्यों? क्योंकि आप निकालोगे पाँच सौ छिहत्तर का तब पूरा पूरा वर्गमूल निकल जाएगा, लेकिन ये संख्या बड़ा होगा तब कैसे बनाओगे, इसके लिए आपको दो मिनट का समय देना होगा और आपको विचार करना होगा एक से लेकर चौबीस तक के वर्ग पर। एक से लेकर चौबीस तक के वर्ग में ही वो सारी बातें निहित है जिससे तुम पहचान सकते हो कि कौन संख्या पूर्ण वर्ग होगा, किसका वर्गमूल पूरा पूरा निकलेगा या नहीं निकलेगा। और इसमें आपको पहचानना होगा दोस्त पूर्ण वर्ग या परिपूर्ण वर्ग, ध्यान से समझिएगा, है ना, परिपूर्ण वर्ग नहीं है, परिपूर्ण वर्ग परिपूर्ण वर्ग नहीं है, ये आपको पहचानना होगा, नहीं है। यानी हम कहना क्या चाह रहे हैं पहले यहां पे समझो। अगर इस प्रश्न का हमें उत्तर देना होता तो हम पहचानते कि यह परिपूर्ण वर्ग नहीं है, यह नहीं है, यह नहीं है, इसका मतलब यह है। यानी आपको पहचानना है नहीं वाला टर्म, नहीं वाला टर्म याद रखना हमेशा, वो निश्चित होता है, वो डिफिनिट होता है। तो यहां पे हम पहचानेंगे कौन संख्या परिपूर्ण वर्ग नहीं है। इसके लिए सबसे पहला इसका अंतिम अंक पे ध्यान देना, अंतिम अंक, अंतिम अंक पे ध्यान देना। कोई भी परिपूर्ण वर्ग संख्या के अंत में या तो एक या चार या नौ या पांच या छह या शून्य की संख्या सम हो सकता है। इसके अलावे गौर से देखो, किसी भी, किसी भी, किसी का भी वर्ग में तुम देखोगे तो आपको दो नहीं दिखाई देगा, तीन नहीं दिखाई देगा, सात नहीं दिखाई दे रहा होगा, आठ भी नहीं दिखाई दे रहा होगा, या शून्य की संख्या विषम भी नहीं दिखाई दे रहा होगा। गौर से देखो, यहां पे किसी के भी वर्ग के अंत में देखो तो सबके अंत में दो, तीन, सात, आठ या शून्य की संख्या, शून्य की संख्या विषम किसी के अंत में नहीं दिखाई दे रहा होगा। तो बस एक नियम बन गया कि जिस संख्या के अंत में दो, तीन, सात, आठ या शून्य की संख्या विषम हो, वह जिंदगी में कभी भी परिपूर्ण वर्ग नहीं होगा। होगा से मतलब नहीं है, नहीं होगा से मतलब हमको है, वह कभी भी परिपूर्ण वर्ग नहीं होगा। अब दूसरा बात आपको क्या याद रखना है, यहां पे ध्यान देना। दूसरा बात देखना है अंतिम दो अंक। कोई भी परिपूर्ण वर्ग संख्या के अंतिम दो अंक एक से लेकर चौबीस तक के वर्ग के अंत में जो आता है ना, वो वही हो सकता है। उसके अलावे अगर कोई दूसरा आता है तो वह परिपूर्ण वर्ग नहीं होगा। यानी आपको विचार करना है, अंतिम दो अंक को चेक करना है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम बोल दूं सात तीन चार तीन पांच, आपसे पूछूं कि भैया बता दो कि ये परिपूर्ण वर्ग है या नहीं, तो यहां सबसे पहले तो अंतिम अंक पांच है, यानी कि दो तीन सात आठ ये तो है नहीं, है ना, तो परिपूर्ण हो भी सकता है नहीं भी। अब अंतिम दो अंक को गौर से देखो, अंतिम दो अंक क्या है, पैंतीस है। अंतिम दो अंक क्या है, पैंतीस है। क्या एक से लेकर चौबीस तक के वर्ग में किसी का अंतिम दो अंक पैंतीस आता है तो कहोगे भैया पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस, पांच का वर्ग पच्चीस। यहां पे गौर करो, इसके अलावे कहीं पे भी पैंतीस आपको दिखाई दे रहा है, नहीं दे रहा है, यानी कि यह परिपूर्ण वर्ग नहीं हो सकता। हम लगता है यह बात आप समझ गए होंगे कि अंतिम दो अंक पे विचार कर लेना है। अगर इससे बात नहीं बनता तो इससे बात बनाने का प्रयास करना है। अगर अंतिम दो अंक इसमें से कोई नहीं है तो समझ लेना को परिपूर्ण वर्ग नहीं है। क्लियर है दोस्त? आगे एग्जांपल कराएंगे तो हंड्रेड परसेंट क्लियर होगा। हम सारी बात पे हम विचार यहां पे करेंगे, टेंशन नहीं लेना है। अब जो बात करना है यहां पे number तीन पे, बहुत छोटी सी बात है number तीन, है ना। यहां पे अगर छह अंतिम अंक होता है, सपोज मान लो अंतिम अंक छह होता है, तो याद रखना छह के पहले जब भी आएगा ना तो विषम आएगा। कहीं पे भी तुम देख लो, छह के पहले जब भी पहला अंक होगा ना तो वो क्या होगा, विषम होगा। छह के पहले जब भी होगा ना तो क्या होगा, विषम होगा। यानी छह के पहले अगर सम संख्या आ जाए, सम अंक आ जाए, तो कह देना कि वह परिपूर्ण वर्ग नहीं होगा। हम नहीं की बात कर रहे हैं, बार बार नहीं होगा, नहीं वाला चुनना है। क्लियर है?
अब एक इंपॉर्टेंट सा टर्म और याद रखना है, चौथा अंतिम अंक अगर पांच होगा तो अंतिम में पांच का तो मायने ही नहीं बनता है। अंतिम में पांच जब आएगा ना तो पच्चीस जरूर आएगा, पच्चीस ही आएगा। देखो पच्चीस पच्चीस किसी का भी तुम निकालोगे तो पच्चीस ही आएगा। अंतिम दो अंक पांच नहीं, अंतिम दो अंक हमेशा पांच रहेगा ना, तो पच्चीस होना जरूरी है। और पच्चीस जब होना जरूरी है तो यहाँ पे एक बात और ध्यान देना, इसके बाद का जो संख्या होगा दो लगातार संख्या का गुणनफल होगा, लगातार संख्या का गुणनफल होगा, का गुणनफल होगा, ये बात याद रखना, ठीक है। जब अंतिम में 25 दिखाई दे यानी कि 5 दिखाई दे तो यह कंडीशन चेक करना मत भूलना कि पांच है तो 25 होना चाहिए। क्या होना चाहिए? 25। और उसके बाद जो संख्या बच गया वो दो लगातार संख्या का गुणनफल होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आपको पता है दोस्त, आपको पता है कि अगर 75 का वर्ग करते हो तो अंतिम में पचे पच्चीस लिखते हो और इसमें एक बढ़ाकर गुना करते हो, यानी यहां पे सात गुना आठ करते हो और लिखते हो यहां पे छप्पन। अगर वर्ग निकालना जानता होगा, ये तरीका पढ़ा होगा तो आपको पता है कि जिसके अंत में पांच है उसका वर्ग तुम कैसे निकालते हो, तो पचे पच्चीस लिख देते हो और उसके बाद जितना अंक है उसमें एक बढ़ाकर गुना करते हो। यानी हम यही बात आपसे कहना चाह रहे हैं यहाँ पे कि ये जो अंतिम दो अंक होगा ना, ये अंतिम दो अंक नहीं, अंतिम दो अंक के पहले वाला जितना भी संख्या होगा ना वह दो लगातार संख्या का गुणनफल ही होगा, दो लगातार संख्या का गुणनफल ही होगा, याद रखना। तो अगर 25 दिखाई दे, 5 दिखाई दे तो क्या चेक करना है, 5 के साथ रहे तो अंतिम दो अंक 25 होना चाहिए, इसके पहले वाला संख्या दो लगातार संख्या का गुणनफल होना चाहिए। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट रूल और है जिसको आप याद रखना, बस आपको पकड़ में आ जाएगा, आपको पकड़ में आ जाएगा कि कौन संख्या परिपूर्ण वर्ग है। एक इंपॉर्टेंट बात और है जो आपको याद रखना चाहिए, वो है पांचवा। पांचवा क्या है, गौर करिएगा, पांचवा बात हम बता रहे हैं यहां पे। कभी भी अगर इसका सी नाइन लगाकर देखो, किसी से पकड़ में ना आए तो सी नाइन मेथड लगाकर देखो, यानी कि सिंगल डिजिट में बदल कर देखो, उसका एक अंक में परिणत कर कर देखो। गौर से देखो यहां पे कितना आ रहा है दोस्त, एक आ रहा है, ये कितना आ रहा है, चार आ रहा है, नौ आ रहा है, इसको जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। यानी आपका सिंगल डिजिट एक आ सकता है, चार आ सकता है, नौ आ सकता है, सात आ सकता है, जीरो आ सकता है। जीरो मतलब कि नौ, जीरो मतलब कि नौ, यही तो होता है। इसके अलावे कोई भी परिपूर्ण वर्ग संख्या का सिंगल डिजिट जो बचा वो नहीं आ सकता। कौन कौन बच गया, तो देखो यहां पे दो, दो, कभी भी परिपूर्ण वर्ग संख्या को सिंगल डिजिट में बदलोगे तो दो नहीं आएगा। दो के बाद तीन कभी नहीं आएगा, तीन के बाद पांच कभी नहीं आएगा, पांच के बाद छह कभी नहीं आएगा, आठ कभी नहीं आएगा। यानी यहां पे ये ध्यान रखना कि जब हम सिंगल डिजिट मान निकालें और दो आ जाए, तीन आ जाए, पाँच आ जाए, छः आ जाए, आठ आ जाए, वह कभी भी परिपूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगा, वह कभी भी परिपूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगा। तो यही पांच बात आपको याद रखना है। अगर ये पांचों बात दिमाग में बैठ गया हो तो आराम से परिपूर्ण वर्ग संख्या को पहचान लोगे। चलो भैया, तो अब आते हैं क्वेश्चन पे, ठीक है ना। पहला क्या, अंतिम अंक चेक कर लो, दो तीन सात आठ, जीरो की संख्या विषम है, परिपूर्ण नहीं होगा। अंतिम दो अंक चेक कर लो, अगर एक से लेकर चौबीस तक के वर्ग का अंतिम दो अंक नहीं आ रहा है तो वह परिपूर्ण नहीं होगा। अगर अंतिम में छह आ रहा है तो पहले देखो, अगर सम आ गया तो वह परिपूर्ण वर्ग नहीं होगा। अगर पच्चीस आ रहा है, अंतिम में पांच आ रहा है तो देखो कि पच्चीस है या नहीं। अगर पच्चीस है तो देखो कि जो बच गया संख्या वह दो लगातार संख्या गुणनफल है या नहीं। अगर दो लगातार संख्या गुणनफल नहीं है तो वह परिपूर्ण वर्ग नहीं होगा। अगर इसे पकड़ में ना आवे तो सिंगल डिजिट मान निकाल कर देख लो, एक अंक में परिणत करके देख लो कि अगर उसका सिंगल डिजिट दो आवे या तीन आवे या पांच आवे या छह आ जाए या आठ आ जाए तो वह परिपूर्ण वर्ग नहीं होगा। क्लियर है? हम बार बार बोल रहे हैं, होगा से मतलब नहीं है, नहीं होगा। तो चलिए भैया अब बात करते हैं एग्जाम्पल का। यहाँ पे गौर करो, अस्सी में कहता है नीचे किस संख्या का वर्गमूल प्रमेय है, तो इसमें ज्यादा समय तो नष्ट हम करेंगे नहीं क्योंकि पहले डिस्कस कर दिए हैं, पांच सौ छिहत्तर होगा। अगर यहाँ पे इक्यासी की बात करें यहाँ पे कि किस संख्या का वर्गमूल परिमेय है, ठीक है, तो चलो हम परिमेय नहीं वाला को काटते जाएंगे, अपने आप परिमेय बच जाएगा। तीन, जिसके अंत में तीन आता है वो परिपूर्ण वर्ग हो ही नहीं सकता है। क्लियर है दोस्त? आठ, जिसके अंत में आठ आता है वो परिपूर्ण वर्ग हो ही नहीं सकता है। जिसके अंत में दो आता है वो परिपूर्ण वर्ग हो ही नहीं सकता है। यानी आपका उत्तर कौन हो जाएगा? डी। क्लियर है? ऐसे आपको बनाना है। चलिए भैया अगला क्वेश्चन को देखते हैं। कहता है निम्न में से किस संख्या का वर्गमूल अपरिमेय है? अपरिमेय है तो अपरिमेय चुनना है। यहाँ पे हम आपको बताए हैं जो परिमेय नहीं है वो अपरिमेय होगा। तो गौर से देखो यहाँ पे, यहाँ देखो अंत में पांच है। मैंने क्या बोला है, जब अंत में पांच आवे तो देखो कि पच्चीस ही होना चाहिए। क्या पच्चीस है? पांच आने का मतलब अंत में पच्चीस होना चाहिए। याद रखना इस नियम को, हमेशा याद रखना। जैसे देखो क्यों रहना चाहिए वो बताते हैं। जैसे पैंतीस का वर्ग निकालते हो तो क्या करते हो, ये एक बढ़ाकर गुना करते हो इसके पहले तीन चौ बारह, ये पाँच का वर्ग करके लिखते हो, यानी जब भी आएगा तो अंत में क्या आएगा, पच्चीस आएगा। और इसके पहले वाला जो संख्या बचेगा वो हमेशा दो लगातार का, दो लगातार का क्या बचेगा, गुणनफल आएगा। ये ध्यान देना। क्लियर है? तो ये पैंसठ आ रहा है, पच्चीस नहीं है, अतः ये अपरिमेय होगा। आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। चलिए भैया तो कदम बढ़ाते हैं अगला क्वेश्चन की ओर, इसको देखते हैं। कहता है निम्नलिखित में से कौन सी संख्या का वर्गमूल अपरिमेय है? क्या निकालना है? अपरिमेय निकालना है। ठीक है, तो अपरिमेय पहचानने का तरीका हम बता चुके हैं आपको। सबसे पहले अंतिम अंक से पकड़ में नहीं आ रहा है, अंतिम दो अंक से भी पकड़ में नहीं आ रहा है। क्लियर है? तो सिंगल डिजिट निकाल के देख लो ना, जिसके अंत में, जिसका सिंगल डिजिट दो तीन, पाँच, छः और आठ होगा वह परिमेय नहीं होगा, वह परिमेय नहीं होगा। ये मैंने बताया था ना, मैंने परिपूर्ण वर्ग नहीं होगा। तो इसको जोड़ के देखो तो यहाँ पे कहोगे छः चार दस यानी कि एक, एक चार पाँच या एक छः, कितना आ गया छः, है ना। जिसके अंत में छः होगा वो परिमेय नहीं, यानी क्या होगा, अपरिमेय होगा। इसका वर्गमूल क्या होगा, अपरिमेय होगा। वही तो पूछा था किसका वर्गमूल अपरिमेय होगा, है ना। तो आपका उत्तर कौन हो जाएगा, ए हो जाएगा। चलिए भैया तो अगले क्वेश्चन को कदम बढ़ाते हैं, क्वेश्चन नंबर चौरासी, और ये कहता है कि निम्न में से किस संख्या का अपरिमेय वर्गमूल होगा। लो अपरिमेय, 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 गौर से देखो यहाँ पे अंतिम दो अंक 25, 25, 25, 25 सबका है, यानी कि परिपूर्ण वर्ग संख्या चारों के चारों दिखाई दे रहा है। हमको तो नहीं चुनना है, लेकिन याद करो हम बोले थे कि अगर अंत में 25 आवे तो इसके पहले के जो भी संख्या है वह दो लगातार संख्या का गुणनफल होगा। दो लगा लगातार संख्या का क्या होगा, गुणनफल होगा। क्या होगा, गुणनफल होगा। तो चलो चेक करते हैं किसका किसका है। तो देखो 132 को अगर गौर करोगे तो ये होता है ग्यारह है बत्तीस से, ग्यारह गुना बारह एक सौ बत्तीस, दो लगातार संख्या गुणनफल है। इस 25 के पहले जो संख्या छप्पन है वह भी आपको दिखाई दे रहा है बारह गुना तेरह का गुणनफल, ये भी है परिपूर्ण वर्ग, इसका भी पूरा पूरा वर्गमूल निकल जाएगा। अगर हम इसकी बात करें हरा कलर से 210 का, तो देखो 14 गुना 15 करने पे 210 आता है, तो ये भी दो लगातार संख्या का गुणनफल है। अब यहाँ पर देखो बच गया 180, जो दो लगातार संख्या गुणनफल नहीं है, यानी इसका वर्गमूल निकालोगे तो पूरा पूरा नहीं निकलेगा, परिमेय के रूप में नहीं निकलेगा, यानी कि इसका वर्गमूल एक अपरिमेय के रूप में निकलेगा, यानी यह संख्या पूर्ण वर्ग नहीं है। तो देखो इस तरह से टेक्निक लगाने सीखोगे आराम से बन जाएगा। यह है आपका दूसरा टाइप का क्वेश्चन, ठीक है। चलो इसको भी देख लेते हैं। कहता है निम्नलिखित में कौन सा संख्या परिमेय संख्या नहीं है। परिमेय नहीं का मतलब क्या बोलता है दोस्त, अपरिमेय है। परिमेय नहीं है का मतलब क्या पूछ रहा है, अपरिमेय। अपरिमेय तो याद रखना पाई एक अपरिमेय संख्या होता है, आंख मूंद के मानना है ना, बाकी कुछ भी नहीं। पाई एक अपरिमेय संख्या होता है, ठीक है ना, परिमेय नहीं होता है। आगे यहां पर देखो, यहां पे भी कहता है निम्नलिखित में से कौन सी संख्या अपरिमेय है, तो पाई एक अपरिमेय संख्या, ये क्वेश्चन बहुत बार आता है। आगे देखो अगला क्वेश्चन यहाँ पे कहता है सभी अपरिमेय संख्या क्या होता है, तो वास्तविक संख्या होता है, क्योंकि वास्तविक संख्या के अंदर ही परिमेय भी आता है और अपरिमेय भी आता है, पूरा मिलाकर क्या बनता है, वास्तविक संख्या बनता है। तो सभी अपरिमेय संख्या क्या होता है, वास्तविक संख्या होता है। चलिए भैया आगे के क्वेश्चन देखते हैं, लेकिन आगे के क्वेश्चन देखने से पहले एक कंसेप्ट आपको सिखा दूं। यहां पे अगर कोई ऐसे लिखता है, ठीक है, करने घात के रूप में, बात को समझना, तो इसका मतलब क्या होता है। यहाँ पे पावर दिखाई नहीं दे रहा, मतलब एक है, तो इसका मतलब होता है दो के पावर एक बटा तीन, ये हमेशा ऊपर बटा में जाएगा। जैसे मान लो दो के पावर पांच है और यहाँ पे दे दे दस, ऐसे करने घात यानी दसवां मूल निकालना है, तो इसका मतलब होगा दोस्त दो के पावर ई बटा पांच बटा दस, क्लियर है, ई बटा ई होगा, यानी कि दो के पावर एक बटा टू। बात को समझना, हम क्या बताना चाह रहे हैं आपको।
जैसे मान लो आपको यहाँ पे कह दे दो के पावर चौदह है ना, और यहाँ पे आपको दे दे सात, यहाँ पे दे दे सात, तो इसका मतलब क्या होगा, दो के पावर चौदह ई बटा पावर बटा ई है ना, करनी घात कितना होगा, दो के पावर दो यानी कि चार। क्लियर है? तो इस रूप में देकर भी आपको परिमेय अपरिमेय पहचानना पूछ सकता है। अब तुम यहाँ पे गौर करो तो इसका पावर बटा में आ गया, यानी यह संख्या क्या हो गया, अपरिमेय हो गया। इसका पावर भी बटा में आ गया, यानी यह संख्या क्या होगा, अपरिमेय होगा। इसका है ना पावर यहाँ पे देखो बटा में नहीं है तो ये कौन संख्या होगा, परिमेय होगा। तो इस रूप में रहे तो परिमेय अपरिमेय पहचान लोगे, नहीं पहचानोगे तो एग्जाम्पल में देखो जो आपके exam में पूछा गया है। यहाँ पे एक क्वेश्चन को देखो, इसका मतलब क्या कहोगे, दो के पावर एक बटा तीन, ये कौन संख्या हो गया, अपरिमेय। गलत, क्योंकि परिमेय चुनना है आपको। अगर इसकी बात करोगे तो दो के पावर तीन कर सकते हो इसको, देखो ना यहाँ पे आठ को क्या लिख सकते हो, दो दूनी चार दूनी आठ, दो के पावर तीन, और ई वाला पावर कहाँ जाएगा, बटा में, काटोगे तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। कौन संख्या हो गया, परिमेय संख्या हो गया। बात को समझना, हम क्या बताना चाह रहे हैं। जैसे इसको भी समझा देते हैं आपको, इसको लिखोगे तो क्या लिखोगे, दो के पावर दो ऐसे लिखोगे। अब इसको हल करोगे तो दो के पावर ई बटा ई यानी दो बटा तीन, पावर बटा में आ गया, पावर क्या में आ गया, बटा में आ गया, तो क्या हो गया, ये अपरिमेय हो गया। बात आ रहा है समझ में या नहीं आ रहा है? आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन में, यहाँ पर देखते हैं, है ना, थोड़ा सा क्वेश्चन को और हम बड़ा कर देते हैं ताकि और साफ साफ दिखाई दे आपको। ठीक है भैया, यहाँ पर देखो इस क्वेश्चन को, कहता है निम्न संख्याओं में से कौन सी संख्या अपरिमेय है, अपरिमेय है। चलो देखते हैं, यहाँ पे अगर चौंसठ की बात करोगे तो यहाँ पे कहोगे दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौंसठ, दो के पावर छः होगा, नहीं दो के पावर छः हो गया। और ये वाला पावर जो है कहाँ जाएगा, इसका बटा में जाएगा, तो कितना हो जाएगा, दो के पावर दो, है ना। इसका पावर बटा में नहीं आया, यानी कि ये कौन संख्या है, परिमेय संख्या है। हमको चुनना है अपरिमेय, ये कौन संख्या आया, परिमेय संख्या। जैसे चौंसठ को देखो तो चौंसठ को भी देखो तो दो के पावर के होता है, हम पूरा डिटेल बता रहे हैं। जैसे चौंसठ का वर्गमूल आठ होता है, यह तो परिमेय संख्या है ही, अपरिमेय कहाँ से होगा। लेकिन दो दूनी चार दूनी अभी निकाले हैं दो के पावर चौंसठ, यानी कि दो के पावर कितना निकाले हैं छः, तो दो के पावर छः, और यहाँ पे बटा में क्या जाएगा, तो यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब दो होता है, ये याद रखना। तो बटा में दो जाएगा, यानी दो के पावर तीन होगा, यानी आठ होगा। इस प्रकार से हम निकालते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखो तो यहाँ पे कहोगे दो के पावर छः तो ये हो गया, ये वाला हो गया, आई वाला इसका बटा में जाएगा तो छः बटा छः यानी दो के पावर एक, ये भी पावर बटा में नहीं आया यानी कि परिमेय होगा। यहाँ पर देखो अगर इसकी बात करें तो क्या कहोगे, दो के पावर इसका तो छः हो जाएगा, आई वाला पावर इसका बटा में जाएगा तो आपका आ जाएगा दो के पावर तीन बटा टू, ये पावर कुछ में आ गया, बटा में आ गया, यानी कि ये कौन संख्या हो गया, अपरिमेय। या, यानी कि अपरिमेय किसको कहेंगे, जब इसका पावर बटा में आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, अपरिमेय। आगे देखो अगला क्वेश्चन, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नब्बे, ये क्वेश्चन क्या कहता है, गौर करिएगा। निम्नलिखित में से कौन संख्या अपरिमेय है, कौन संख्या भैया अपरिमेय है। तो देखो इसकी अगर हम बात करें तो दस के पावर एक दो तीन चार पाँच छः, छः हो गया। अब बटा में यहाँ पे कुछ नहीं, मतलब दो है, तो ये बटा में दो चल गया, तो कितना हो गया दस के पावर तीन, या कौन संख्या हो गया, परिमेय हो गया। हमको चुनना है अपरिमेय। अगर इसकी बात करते हैं तो ये दस के पावर क्या होगा, एक दो तीन चार पाँच छः हो जाएगा, और ये वाला पावर कितना है करने का छः, छः यहाँ चल जाएगा, यानी दस के पावर एक। यह भी संख्या क्या होगा, अपरिमेय होगा। अगर ये संख्या की हम बात करें तो ये होगा दस के पावर एक दो तीन चार पाँच छः, और यहाँ पे करनी घात तीन है तो तीन यहाँ पे डाल दो, तो ये हो गया दस के पावर दो, यानी कि बटा में नहीं आया, यानी कि ये भी संख्या क्या होगा, परिमेय होगा। अब हम इस संख्या की बात करें, अगर इसकी बात करें तो दस के पावर क्या होगा, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है भैया, और पावर में चार, यानी इसको हल करोगे तो दस के पावर तीन बटा टू होगा, यानी पावर बटा में आ गया, यानी यह संख्या कौन होगा, अपरिमेय होगा। क्लियर है दोस्त। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन पे हम विचार करते हैं। हमें लगता है ये सारे क्वेश्चन अब आप बना लेंगे, नहीं बना लेंगे तो इसका उत्तर आप कमेंट्स बॉक्स में दीजिएगा। इसको भी बना कर, हाँ इसको हम बता देते हैं, इसको हम बता देते हैं। यहाँ पे गौर करो क्वेश्चन नंबर बानवे को, अगर इसको हल करते हैं, कहता है कौन सी संख्या परिमेय है, परिमेय, ठीक है। तो परिमेय की अगर बात किया गया है तो देखो यह वाला परिमेय होगा, कहो कैसे होगा, तो गौर करो आठ का तीसरा मूल कितना होगा, दो, क्योंकि निकालना जानते हो, है ना। आठ का तीसरा मूल कितना होगा, तो दो के पावर तीन बटा तीन, यानी कितना होगा, दो होगा, है ना। आठ का घनमूल दो होगा, और दो में से दो जाएगा, क्या बचेगा दोस्त, जीरो, यानी कि ये वाला संख्या क्या होगा, परिमेय होगा, जीरो एक परिमेय संख्या है, ठीक है। बाकी किसी का भी पूरा पूरा नहीं निकलेगा। इसका होगा दो के पावर, यहाँ देखो इसका होगा दो के पावर एक बटा तीन माइनस टू, है ना, बटा में यहाँ पे पावर क्या आ गया, बटा में, यानी कौन सी हो जाएगा, ये अपरिमेय हो जाएगा। इसको भी हल करोगे तो क्या होगा, तो चार दो के पावर दो दो, आइए वाला तीन कहाँ जाएगा, बटा में, है ना। अब प्लस क्या होगा, चार, तो इसका भी पावर देखो बटा में आ गया, तो ये भी क्या हो जाएगा, अपरिमेय हो जाएगा। उसी ढंग से इसको भी निकालोगे तो ये भी क्या हो जाएगा, अपरिमेय हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन यहाँ पे गौर करते हैं, है ना। ये वाला क्वेश्चन को देखते हैं तिरानवे को, तो ये भी क्वेश्चन बहुत आसान है, कहीं नहीं। दस के पावर चौबीस का मतलब है दो के पावर दस, सबको पता है, है ना। दस सौ चौबीस का मतलब होगा दो के पावर दस। अब यहाँ पर देखो अगर इसको हल करोगे तो दो के पावर दस हो गया, अब बटा में ये वाला जाएगा यानी कि चार जाएगा, तो ये हो जाएगा दो के पावर पाँच बटा टू, यानी कि क्या होगा, अपरिमेय होगा। बस यही उत्तर मेरा हो जाएगा। नहीं बाकी सब किसी को भी चेक कर लोगे तो आपका उत्तर निकल जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं हो। देखो ये और निकाल के देख देते हैं, जैसे ई वाला के निकालोगे तो क्या होगा, दो के पावर दस तो हो गया दस सौ चौबीस का मान, आई दस है करनी घात तो बटा में दस तो कितना आ जाएगा दो, पावर बटा में नहीं आया, यानी कि ये परिमेय संख्या हो गया, है ना। उसी ढंग से बाकी को निकाल के देख लेना। तो बढ़ते हैं आगे। अगर ये क्वेश्चन की बात करें तो इसका उत्तर कमेंट्स बॉक्स में दीजिएगा, क्योंकि इजी क्वेश्चन है। आगे के क्वेश्चन की हम बात करें तो ये वाला क्वेश्चन यहाँ पे गौर से देखो, कहता है कौन सी संख्या परिमेय संख्या है। सबको पता है तेरह सौ इकतीस जो होता है वह ग्यारह का क्यूब होता है, और यहाँ पे करनी घात तीन है तो जाएगा बटा में, यानी ये वाला मान हो जाएगा ग्यारह, यानी कहीं ना कहीं यह परिमेय आ गया, यानी कि आपका उत्तर कौन होगा, बी। क्लियर है। और एक बात और ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे अगर आपको pdf चाहिए ना, अगर आपको pdf चाहिए तो टेलीग्राम का लिंक, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, उसको आप Join कर लीजिएगा। और अगर कोई किन्हीं विद्यार्थी को मेरा क्लास चाहिए तो मेरा ऐप का नाम है T C classes, K T C classes जो प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, ये ऐप को आप डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिएगा, इसमें सारे है ना जानकारी आपको मिल जाएगी, ठीक है। और अगर वीडियो बढ़िया लगता है तो लाइक शेयर करना मत भूलिए। इसके आगे अगले क्लास में बताएंगे। जब तक खुश रहिए, मंगल रहिए। Okay, bye bye.